दोस्तों नमस्कार, Gramin Kshamta News चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं dipak kuthekar. इस वक्त हम खड़े ग्राम murpar में, जो यहाँ की ग्राम पंचायत है। हमारे पीछे आप देख रहे हैं जो रानी अवंतीबाई का पुतला भी है। और आज मेरे साथ खड़े इस ग्राम के दारूबंदी अध्यक्ष और पुलिस पटेल। तो आज हम इनसे इस गांव की जो वास्तविक स्थिति क्या है इस पर चर्चा करेंगे और इनके द्वारा आज तक ऐसे सराहनीय कार्य कौन से किए गए इस पर एक चर्चा होगी। तो सबसे पहले तो हम इनका परिचय जान लेते हैं। आपका नाम क्या है जी?
अनीता गेडा,
नहीं, वर्तमान में पुलिस पटेल है आप।
पुलिस पटेल।
जी जी, आपका परिचय?
फरीदा शेख,
अच्छा, नहीं आपका पद कौन सा है?
दारू बंदी अध्यक्ष।
दारू बंदी अध्यक्ष। तो हम दारू बंदी अध्यक्ष से शुरुआत करेंगे कि इन्होंने एक मुहिम चलाई कि गांव में जो दारू बिकती है दारू बंद करने का, जो कि सरकार ने लाइसेंस दिया दारू बेचने का, जो खुलेआम बिकती है और वही सरकार इधर दारू बंदी कराती है। तो ये क्या आपको उचित लग रहा है कि जो सरकार ने लाइसेंस दिया ईमानदारी से बेचने के लिए और फिर आप लोग मुहिम चला रहे हो, तो ये सरकार के खिलाफ कर रहे हो आप के गांव के विकास के लिए कर रहे हैं आप?
हम तो गांव के विकास के लिए कर रहे हैं, लेकिन गलत कर रहे हैं ना।
अच्छा,
एक तरफ जी आर तैयार करती है कि दारू बंदी करवाओ, दूसरी तरफ उनको लाइसेंस बना के दे रहे हैं, ये तो गलत है ना।
हाँ, ये दोहरी नीति नहीं लग रही है,
फिर बिल्कुल भी बिल्कुल दोहरी रीति है।
है ना?
हम्म
तो ये जो दारू बंद करा रहे हैं उससे आपको क्या फायदे नजर आ रहे हैं?
फायदा हमारा कुछ भी नहीं है, फायदा हमारे गांव का विकास हो रहा है, ये बहुत बड़ा फायदा हमारा है। हमको सुकून मिलता है कि किसी के घर यानी बर्बाद होने से बच रहे हैं।
हम्म
आज जो घर मतलब सुधर रहे हैं, उसके पाँच साल आने वाली पीढ़ी
हम्म
भेज रही हूँ थोड़ी देर में।
और भी अच्छी होंगी, ये हम हमको बहुत खुशी होती है।
हम्म हम्म बिल्कुल। तो आपके दारू बंद करने से गांव में ऐसे कितने लोगों का दारू पीना बंद हुआ? क्या बाहर जाके पीते हैं?
बहुत लोग का दारू पीना बंद हुआ है। यानी मेरे गांव में मतलब इतनी सारी दुकानें थी ना, तो अभी खुलेआम नहीं बेच पाते वो, यानी कहीं ना कहीं उनको डर है कि यानी खुलेआम बेचेंगे तो पुलिस का मतलब कुछ मत हो जाए।
हम्म अच्छा, हम्म पकड़ लेगा।
हाँ, तो वो सब चीजें नहीं है।
तो आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि जो जितने बेचने वाले थे उनकी जो दुकानें बंद हुई तो उनका रोजगार छिन गया, ऐसा नहीं लग रहा है आपको?
नहीं नहीं, उनका रोजगार छीना ऐसा हमको नहीं लगा है। उनको ऐसा लगता है कि उनका रोजगार छीना, लेकिन आने वाली पीढ़ी उनकी, उनका भी तो परिवार सुधर रहा है ना, और आने वाला पाँच साल भी एकदम मतलब सुधर के आएगा
हम्म बिल्कुल जी। तो वो आदमी पीने वाला हर दिन की उसकी आदत बन गई, क्या रावणवाड़ी जाके नहीं पीता होगा?
जाएगा। लेकिन अभी कैसा है, इधर खाना बन रहा है, उधर जाके पी के पास में आ रहे हैं, तो वो फर्क मतलब वो नहीं पड़ता।
हम्म अच्छा, यानी कुल मिला के बोलना पड़ेगा यहाँ का रोजगार छीने है अपने लोगों का।
हाँ, अब वो जो भी समझे, लेकिन हमको अच्छा लग रहा है कि गांव सुधर रहा है जी, गलत नहीं है।
जी जी। तो आपका इस काम में कितना सहयोग रहा दारू बंद करवाने में?
बताओ कितना रहा पुलिस पटेल का?
अच्छा जी,
मैडम ने हमको बहुत सहयोग किए। जब भी हमने इनको बुलाया साथ में चलने, कहीं आने जाने के, तो बिल्कुल एनी टाइम वो रेडी रहे।
अच्छा,
और यहाँ तक कि पी आई सर भी हमको बहुत सपोर्ट किए।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ
गुरुवार सर
तो आप लोग दोनों थाने में आना जाना करते होंगे, तो ये गवर्नमेंट के जी आर पर चर्चा नहीं की है क्या कभी कि लाइसेंस दे दो और फिर दारू बंदी कराओ?
जी हाँ, किए ना, नहीं किए हमने।
किए किए ऐसा नहीं है कि नहीं किए करके, लेकिन वही है आ, एक
हम्म हम्म हम्म
यानी उन लोग कैसा है, दारू पीने की लाइसेंस नहीं बना के दे रहे ना, दारू बेचने की लाइसेंस नहीं बना के दे रहे ना,
तरफ यानी
हाँ,
पीने का जो भी है उनको वो जो भी देते होंगे, लेकिन दारू बेचने की लाइसेंस कहाँ बनती है?
हम्म पीने की भी लाइसेंस बनती है ना।
बनती तो यूनिट का रहता है ना कि इतना इतना तुम इतने इतने रख सकते हो, तो वो तो फिर दुकानदारी चला रहे, तो ये गलत है ना सर, फिर ये गलत है ना।
हाँ, सात आठ पौवे रख सकते हो। बिल्कुल, है ना। यानी यहाँ की जो महिला है तो इनका सहयोग आपके तरफ था कि आप?
हाँ
पूरा सहयोग था हमारा, पूरा सहयोग
अच्छा, यानी
हाँ हाँ
था उनके।
पति पति के खिलाफ चले गए उन्होंने।
<laughs> नहीं, पति के खिलाफ भी गए भी नहीं भी, और सपोर्ट भी किए उन्होंने, हाँ सपोर्ट भी किए।
हाँ गए गए नहीं तो क्या, सपोर्ट भी किए, ऐसा नहीं कि नहीं करके।
और अभी आज की पीढ़ी ऐसी है कि अभी आज उन लोग भी हमको सपोर्ट कर रहे हैं। दारू का धंधा था उनका, तो उन्होंने जो बिजनेस बढ़ा है, लेकिन उन, उन लोग भी खुश है आज।
अच्छा,
ऐसे नहीं कि हमसे नफरत करते या नाराज है, ऐसे बिल्कुल भी नहीं है।
हम्म बिल्कुल। तो एक गांव का एक अनुभव जानना चाहूंगा आपके गांव में, जो आप दारूबंदी मुहिम में गांव गांव घूमे हैं आप, है ना, यानी गांव में घूमे हैं, तो ऐसा कोई परिवार दिखा के जो दारू पी के आता है और पत्नी को मारता है, मारपीट वाले ऐसे?
वो जो साथ के बहुत है, बहुत बहुत परिवार ऐसा हुआ, क्योंकि घर का अनाज बेच बेच के पी रहा है, मोबाइल बेच रहे हैं, वो घड़ी बेच रहे हैं घर की, वो सब चीजें उनके घर में कंडीशन थी ना, यही कंडीशन देख के हम लोग आगे बढ़े, तो हमको कौन सी जरूरत थी।
अच्छा, हम्म अच्छा, बिल्कुल। तो ऐसे पे कुछ कार्रवाई करवाया आपने जो पत्नी को ज्यादा पीड़ित है?
हाँ करवाए ना,
हाँ बहुत
अंदर भी करवा दिए?
अंदर करवाए, यानी एक तरफ पत्नी आओ भी बोलती है, फिर जाके समझौता कर <laughs>
अच्छा, हाँ, जमानत लेने खुद भी जाती है।
ऐसा है,
अच्छा, हम्म
ऐसा है तो थोड़ा यानी कोई भी हालत से सुधरना चाहिए।
अच्छा अच्छा, बिल्कुल,
हाँ करके, लेकिन बहुत
अच्छा घर सुधरना
हम्म बिल्कुल।
बहुत यानी कंट्रोल में रहे,
तो हमारे चैनल के माध्यम से आपके गांव के लोगों को कुछ संदेश देना चाहेंगे इस इस संबंध में?
गांव को यही संदेश देंगे कि बुरे काम से बचना चाहिए, क्योंकि आज वो जो काम करेंगे उनके आने वाली पीढ़ी भी वही, मतलब वही इसमें जाएंगे ना वो, कि उनको भी वही काम दिखेगा।
हम्म हम्म बिल्कुल,
अभी जो अच्छा काम करेंगे तो उनके आने वाली पीढ़ी अच्छा काम करेंगी ना, ऐसा है।
जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
बस यही इतना कहना चाहती हूँ।
तो ये रहा हमारा आज दोनों से जो मुलाकात की हमने, पुलिस पटेल और दारूबंदी के अध्यक्ष महोदया, दोनों से जो चर्चा की हमने, इन्होंने एक बहुत ही अच्छा सराहनीय काम किया। लेकिन बात वहीं अटक जाती कि गवर्नमेंट एक तरफ खुलेआम आदेश देता है कि बेचने का, और दूसरी तरफ गांव के नागरिकों को या जो पदाधिकारी होते उनको और उल्टा काम दे देता है दारू बंद करने का। तो दारू बंद रखा जाए या चालू रखा जाए, सवाल ये उठता है।
सर मैं और एक बात बोलना चाहूंगी, मैं एक बार बोलना चाहूंगी कि जो भी जी आर निकाला गया है, गवर्नमेंट बोलो या जो भी बोलो, कि एक तरफ दारू बंद, दारू की लाइसेंस बना के देता है और दूसरा तरफ जी आर निकालता है कि दारू बंदी करवाना चाहिए, तो ये करना क्या चाहिए?
हम्म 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 हाँ, हम्म हाँ, बिल्कुल,
तो इस पे मतलब सवाल उठना चाहिए, मेरा मतलब ऐसा है।
जी जी जी, बिल्कुल,
एक तरफ तो घर सुधारने की बात करते हैं, दूसरा बर्बाद करने की बात करते हैं, तो ये सब चीजें नहीं होना चाहिए ना।
हाँ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, है ना
हम
नहीं होना
ये,
लोग को भी तकलीफ होती है ना,
चाहिए।
जी,
हम काम कर रहे हैं तो अच्छे के लिए कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ गवर्नमेंट फिर दूसरा रूल निकाल देती है, तो फिर क्या करना चाहिए उसके लिए?
हम्म हम्म सही है सही ठीक,
तो ये बात आगे रखना चाहिए, मेरा मतलब ऐसा है।
बिल्कुल। तो यही कंफ्यूजन हर गांव में, हर गांव में नहीं पूरे प्रदेश में, पूरे देश में कंफ्यूजन है कि सरकार कौन सी नीति चलाना चाहती है। नीतियां स्पष्ट करे, एक तो दारू पूरी भारत की बंद करे, या तो फिर जो छोटे मोटे व्यापारी जो गांव में ला करके जो धंधा कर रहे हैं उन्हीं के खिलाफ गवर्नमेंट जा रही है, या पुलिस भी उन्हीं पे एक्शन लेगा। तो ये इसका निर्णय अब सरकार के ऊपर छोड़ते हैं।
गांव में बोलते हैं कि दारू बंद करो, हाँ, और वाइन बार वगैरह ये तो सब शुरू है, पहले तो वो बंद होना चाहिए, उसके बाद में गांव आपो आप बरोबर, हाँ उनका फायदा होता है और ये छोटे मोटे इनके धंधे पे ये आती है।
हम्म हम्म बिल्कुल, हाँ, मतलब बड़े व्यापारियों का फायदा होना चाहिए, ये नुकसान। बिल्कुल बिल्कुल,
और एक तरफ बोलते हैं दारू बंद करो, ये नहीं होना चाहिए ना।
हम्म सही है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।